जिलाचिनवाडा मद्ध देश ग्राउंडोप में रोड नहीं बनने के कारण उस गाउं के लोगों को बर्षात के दिनों में बहुत परिशानी का सामना करना पड़ता है इसकुल जाने वाले बालक बाली काउं को भी इसकुल जाने में दिक्कते होती है बहुत कीचड़ होती हम लोग बहुत समझी जाते हैं तो कीचड़ कीचड़ हो जाते हैं कभी कभी स्कुल नहीं जाने पर तक कपड़ गंदे हो जाते हैं आपको लगता है कि नहीं रोड बनना चाहिए आपके गाउं में जबकि पंचाद में दो बार अवेदन दिया था, पंचाद में जाकर सर्पन सचीव के पास अमा जी इस महले से बच्चे स्कुल जाते होंगे न हाँ मेडम यह महले से बच्चे सभी घर के जाते हैं बरसाद में चीखल होती है, कीचड़ होती है तो बच्चे लोग इसकुल जा नहीं पाते हैं अच्छा ऐसे कितने माकान होंगे इस महले में इस महले में इस महले में आपने सीसी रोट के लिए अवेदन लगाया था ग्राम पंचाइद में नगाई था मेडाम जी हमारे अवेदन का चुछ द्धान नहीं दिए सच्षी साब नगया था आपने अवेदनिया को है आप के महले में जादा आप में अभी नहीं बनेगा बोले तो आपने पूछा नहीं क्यों नहीं बनेगा तो हमने पूछे तो अभी दूसरा रोट बनेगा तो इधर वाला तुम्हारा रोट नहीं बनेगा तब में रोट हमारा ही है इधर ही बना बोले हमने मैं चाहती हूँ कि ग्राम डोब में जल्द से जल्द सीसी रोड बनवाया जाए क्योंकि बारिश के दिनों में उस महले में रहने वाले लोगों को परेशानी ना हो और इसकुल जाने वाले बच्चों को भी परेशानी का सामना ना करना पड़े रोड नहीं बनने के कारण गर्वती महिलाओं को पके रोड तक पैदल जाना पड़ता है एक किलो मीटर दूर गर्वती महिलाओं को चलने में परेशानी होती है इसलिए वो चाहती है कि हमारे वाड नमबर दो महले में सीसी रोड बनना चाहिए जनपत पंचाइद अधिकारी को इस नमबर पर कॉल करें 71-9-27-23-03 पर कॉल करें मैं अनीता जिला चिनवारा मद्ध प्रदेश इंडिया अनहट से